Fancode Oman D twenty dream eleven match prediction, Oman D twenty dream eleven team, A Z A versus G G I dream eleven match prediction. तो दोस्तों ओमान डी ट्वेंटी का एक और मुकाबला A Z A versus G G I के बीच में सेम विकेट पर खेला जाएगा। और यहाँ की पिच के बारे में बात करें तो दोस्तों लगभग बैलेंस सा विकेट है, बैट्समैन बॉलर दोनों को अच्छा सपोर्ट है, लेकिन कई बार दोस्तों जो गेंदबाज है उनको यहाँ पर एक्स्ट्रा सपोर्ट भी मिल जाता है। तो सबसे पहले ए जेड ए के बारे में बात करें, दो मैच खेले हैं, दोनों के दोनों मुकाबले हार कर आए हैं। टीम की ओर से एम असगर की लास्ट मैच में वापसी हुई थी दोस्तों, ओपन करवाया लेकिन सिर्फ दो रन बना पाए थे। रिसेंट परफॉर्म भी अच्छा नहीं चल रहा है। हाई टीम बाहर है, पहले मैच में नंबर छः पर आए, तेईस रन बनाए। लास्ट मैच में टीम ने प्रमोट करके ओपन करवाया तो बैटिंग नहीं चल पाई। बॉलिंग में एक से दो ओवर बॉलिंग कर रहे हैं, दोनों मैच में कोई भी विकेट बाहर को नहीं मिला है। जिनके बाद राव वकार अहमद है, लास्ट मैच में भी फ्लॉप थे और सेकंड लास्ट मैच में भी फ्लॉप थे। बैटिंग के अलावा पहले मैच में चार ओवर बॉलिंग जरूर की थी लेकिन विकेट नहीं मिला, तो लास्ट मैच में टीम ने इनका बॉलिंग में यूज नहीं किया। इनके बाद एच मिर्जा वन डाउन और टू डाउन खेल रहे हैं, पहले मैच में छब्बीस, लास्ट मैच में इक्कीस बनाए। अरसलन बासिर है, पहले मैच में ग्यारह बनाए, लास्ट मैच में बयालीस रन, मिड ओवर में बैटिंग कर रहे हैं, काफ़ी अनुभवी बल्लेबाज हैं। वसीम अख्तर है, वह ऑलराउंडर प्लेयर है दोस्तों, पहले मैच में नंबर छः पर आए थे, आठ रन बनाए, लास्ट मैच में चार में छत्तीस रन खर्च किए, हालांकि विकेट इनको नहीं मिला। इनके बाद अकमल शहजाद टीम के कैप्टन और विकेट कीपर बल्लेबाज, पहले मैच में चार, लास्ट मैच में चौदह बनाए। जासिम इलाई नासिर अली है, नंबर सात और आठ पे खेल रहे हैं, चौदह और नौ इनकी बल्लेबाजी रही है। बैटिंग के अलावा दोस्तों दो मैच में ये बॉलिंग के अंदर भी तीन विकेट निकाल चुके हैं। इनके बाद खालिद राशिद हैं जो कि आपको चार ओवर कंप्लीट डालकर देने वाले हैं। पहले मैच में विकेट नहीं मिला था, लास्ट मैच में अच्छी बॉलिंग की, दो विकेट निकाले। इमरान मोहम्मद हैं, लास्ट मैच के अंदर दोस्तों दो wicket, sorry second last match में दो विकेट, लास्ट मैच में दो ही ओवर डाले थे, उन्नीस रन खर्च कर दिए, तो ज़्यादा बॉलिंग इनको नहीं मिली। इनके बाद आसिफ अल बालूसी है, पहले मैच में बॉलिंग नहीं करवाई थी, लास्ट मैच में इन्होंने एक ओवर डाला, नौ रन खर्च किए और एक विकेट टीम को निकाल के दिया। बेंच के <clears throat> प्लेयर को लेकर दोस्तों अगर ये कोई भी चेंजेस वगैरह करेंगे तो उसकी अपडेट है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिलेगी और टेलीग्राम का जो लिंक है दोस्तों वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अभी हम जीजीआई के बारे में बात करें उससे पहले दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो भाई की मेहनत के लिए और भाई को मोटिवेशन करने के लिए एक लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर दबा लेना। तो दोस्तों जीजीआई की जो टीम है उसका पहला मैच खराब रहा था, आठ विकेट से आ रहे थे, लास्ट मैच में कमबैक किया, पाँच विकेट से विन करके आए हैं। प्रणव मेहता दोनों मैचेस में ओपन किया लेकिन दोस्तों दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे हैं। इनके बाद दोस्तों गजफनर इकबाल हैं, ओपन कर रहे हैं, पहले मैच में छः, दूसरे मैच में अट्ठाईस रन बनाए। बैटिंग के अलावा दोस्तों चार ओवर बॉलिंग भी कर रहे हैं। पहले मैच में विकेट लेस थे लेकिन लास्ट मैच में एक विकेट टीम को निकाल के दिया।
इनके बाद अजमत उल्लाह काजी हैं, पहले मैच में नंबर आठ पर आए थे दोस्तों, तेरह बनाए, लेकिन लास्ट मैच में इनको सीधा प्रमोशन मिला, वन डाउन बैटिंग करवाई और इन्होंने बयालीस रन बनाए। इमरान लतीफ़ नंबर चार पर खेल रहे हैं, पहले मैच में पैंतीस, लास्ट मैच में एक रन बनाया। बैटिंग के अलावा चार ओवर कंप्लीट डाल रहे हैं, दोनों मैचेस में एक एक करके दो विकेट निकाल चुके हैं। जिनके बाद अब्दुल्ला फैजन है, वन डाउन बैटिंग की पहले मैच में आठ बनाए, लास्ट मैच में नंबर पाँच पर इनको उतारा, वहां पर सैंतीस रन पे नाबाद रहे। आबिद अली नंबर पाँच और छः पे खेल रहे हैं, पहले मैच में छब्बीस, लास्ट मैच में छः बनाए। मोहसिन कुरैशी मिड ऑर्डर में खेलेंगे दोस्तों, ज़्यादा बैटिंग की उम्मीदें नहीं रहेगी। बॉलिंग में देखा जाए पहले मैच में तो काफ़ी मार पड़ी, विकेट लेस थे, लेकिन लास्ट मैच में चारों में इक्कीस रन खर्च किए, एक विकेट निकाला। इनके बाद शहबाज नासर नंबर सात पे खेल रहे हैं, लास्ट मैच में उन्नीस रन बनाए थे, सेकंड लास्ट मैच में उन्नीस, लास्ट मैच में पारी नहीं आई। अहमद खान टीम के कैप्टन है दोस्तों, बैटिंग में तो बिल्कुल लो ऑर्डर में आते हैं तो कोई खास उम्मीद नहीं रहेगी, लेकिन दोस्तों बॉलिंग में ज़रूर उम्मीदें आप इनसे लगा सकते हैं। पहला मैच तो दोस्तों कुछ खास नहीं था, लेकिन लास्ट मैच में अच्छा कमबैक किया, तीन ओवर में पच्चीस रन खर्च किए और तीन विकेट निकाले। इनके बाद अकील खान है, पहले मैच में चार ओवर उन्नीस रन एक विकेट, लास्ट मैच में चार ओवर अठारह रन कोई विकेट नहीं मिला। इनके बाद राशिद बालूसी एक ओवर डाला था, काफ़ी ज़्यादा इनको मार पड़ी। हालांकि दोस्तों गेंदबाज अच्छे हैं, कभी भी बड़े विकेट निकाल सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच में प्रदर्शन काफ़ी ख़राब रहा था, सिर्फ एक ही ओवर इनसे डलवाया गया था। बेंच के प्लेयर को लेकर दोस्तों अगर ये कोई भी चेंज वगैरह करेंगे तो उसकी अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल में। और दोस्तों टेलीग्राम ज्वाइन करने का जो लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अभी हम बात करेंगे डेमो टीम के बारे में। उससे पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है और आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों भाई की मेहनत के लिए एक लाइक जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों विकेट कीपिंग में ए शहजाद है, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में इतना अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा। पी मेहता है दोस्तों, एवरेज पिक है, कोई हाई रिस्क की टीम में आप रखना चाहे तो रख सकते हैं, बाकी इतना अच्छा ऑप्शन नहीं रहेगा। ए उल्ला काजी दोस्तों लास्ट मैच में अच्छा प्रदर्शन करके आए हैं, तो हमारी एक बिल्कुल सेफ और बेस्ट चॉइस यहाँ पे रहेगी। बैटिंग में देखा जाए दोस्तों तो यहाँ से एच मिर्जा है, बिल्कुल एक अच्छे बल्लेबाज हैं दोस्तों, अच्छे रन लगा रहे हैं। ए अली है, ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हैं। बासिर है, कंटिन्यू अच्छा प्रदर्शन है। के राशि दोस्तों चार चार ओवर बॉलिंग कर रहे हैं और लास्ट मैच में दो विकेट भी निकाले थे, तो बॉलिंग के तौर पर हम इनको ट्राई करेंगे। आप चाहें तो दोस्तों के राशिद की जगह पे अली के साथ जा सकते हैं, लेकिन राशिद दोस्तों मुझे यहाँ पे बेटर ऑप्शन लग रहा है। ए फैजान है दोस्तों, बैटिंग ऑर्डर का श्योर नहीं रहता, कभी अप कभी डाउन होते रहते हैं, तो स्मॉल लीग में मैं इनको प्रेफर नहीं करूंगा, लेकिन ग्रैंड लीग में आप इनके साथ जा सकते हैं। एस नासाद है दोस्तों, प्लेयर तो अच्छे हैं, लेकिन नाम के अकॉर्डिंग इनको ना तो जगह मिल रही है सही टाइम पे बैटिंग करने की, ना इनका इतना अच्छा प्रदर्शन रहा है। तो दोस्तों हाई रिस्क की टीम में आप मौका देना चाहे तो दे सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में देखा जाए दोस्तों तो एम इकबाल अवेलेबल नहीं रहेंगे। डब्लू अख्तर दोस्तों एक अच्छा ऑप्शन रहने वाला है, जो कि चार ओवर आपको कंप्लीट डाल कर देने वाले हैं, तो चाहे तो स्मॉल लीग में रिस्क उठा सकते हैं, बाकी ग्रैंड लीग में तो आपके लिए बिल्कुल एक पावर पिक है, जरूर आप अपनी टीम में ट्राई करना।
आई लतीफ़ है दोस्तों, ज़बरदस्त पिक है। एच बाहर, अब दोस्तों ये है मेरी रिस्की पिक, क्योंकि एच बाहर है वो टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं और एक से दो ओवर बॉलिंग करते हैं। और दोस्तों ये जो डब्लू अख्तर है वो मिडल ऑर्डर में लेट बैटिंग करने आते हैं, लेकिन बॉलिंग चार ओवर डालते हैं। तो इन दोनों में से दोस्तों आप डिसाइड करके चलना कि अख्तर को आप ट्राई करेंगे या एच बाहर को। अभी के लिए दोस्तों मैंने यहाँ से बाहर को ट्राई करके रखा है। नीचे से दोस्तों जी इकबाल है, टॉप ऑर्डर में बैटिंग, चार ओवर बॉलिंग करने वाले हैं, बिल्कुल एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। बॉलिंग में दोनों एक खान हो गए दोस्तों, इनके बाद जे इलाई नासिर और आई मोहम्मद हो गए। एम कुरैशी हैं, ग्रैंड लीग में आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी, ज़रूर आप मौका दे के चलना दोस्तों, काफ़ी अच्छे विकेट टेकर गेंदबाज हैं। इनके अलावा दोस्तों यहाँ से आर एल बालूसी और दोस्तों वकार अहमद हैं, इनको कोई हाई रिस्क की टीम में जगह दे सकते हैं। टीम के बारे में बात करें तो दोस्तों ये अभी के लिए हमारा टीम रहेगी। ये दोस्तों सिर्फ एक डेमो टीम है, फाइनल जो टीम रहेगी दोस्तों वो पूरी तरह से टॉस के ऊपर डिपेंड रहेगी। टॉस के बाद जो भी टीम में चेंजेस वगैरह होंगे तो वो सारी अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। तो टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर से कर लेना। टेलीग्राम के दो जो इंपॉर्टेंट लिंक है वो मैंने वीडियो के नीचे मैंशन कर दिए हैं। तो दोस्तों कैप्टन मैंने अभी के लिए आई लतीफ़ को बनाया है, वाइस कैप्टन मैं दोस्तों यहाँ से इकबाल को बना रहा हूँ। यही दोनों दोस्तों काफ़ी अच्छे और बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं कैप्टन वाइस कैप्टन ने। बाकी मैं ग्रैंड लीग के बारे में बात करूँ तो ग्रैंड लीग में दोस्तों आप ए खान के साथ यहाँ पे ट्राई करके चल सकते हैं। इनके अलावा दोस्तों यहाँ से एस बाहर को भी ग्रैंड लीग में बना सकते हैं। बैटिंग में अगर किसी को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहिए तो दोस्तों वहाँ से आप ए बासिर के साथ जा सकते हैं। बाकी मेरी जो भी कैप्टन वाइस कैप्टन और अपडेटेड टीम है उसकी अपडेट है वो टेलीग्राम में मिल जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you friends, all the best.